अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स, कैसे हो आप सब? आज जो है हमने नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करना है which is contemporary theories of motivation. सबसे पहले कॉन्टेम्प्रेरी का मतलब होता है कि कोई ऐसी चीज़ जो कि सिमिलर हो या फिर रिलेटेड हो। तो इसमें भी हम कुछ मोटिवेशन से रिलेटेडली थ्योरीज को देखेंगे, जिसमें से नंबर वन है self determination theory. Self determination theory जो है वो बेस बेस कर रही होती है मेजरली इस चीज़ पे कि एक ऐसी मोटिवेशन या theory of motivation that is concerned with the beneficial effects of intrinsic in motivation and the harmful effects of intrinsic motivator. यहाँ पे बात ये कह रहे हैं कि देखें, जैसे एक थ्योरी है जो इसका मानना ये है कि ये कंसर्न है कि जितने आपको इंटरेस्टिंग मोटिवेशन मिलती है ना, कि आपको किसी चीज़ से जितनी इनर सेटिस्फेक्शन मिलती है तो आपके उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल इफ़ेक्ट्स होते हैं, जबकि आपको किसी चीज़ के जितने भी एक्सटर्नल कह लो हार्मफुल इफ़ेक्ट्स दिख रहे होंगे तो आपकी वो मोटिवेशन जो है वो कम हो जाएगी। यानी कि कहना ये चाह रहे हैं कि जस्ट लाइक क्या है कि अगर आपने कोई टास्क परफॉर्म करना है ना, तो अगर वो आपकी मर्ज़ी के मुताबिक होगा तो आप उसको एक लाइबिलिटी या एक ऑब्लिगेशन की तरह परफॉर्म नहीं करोगे, बल्कि आप उसे खुशी खुशी परफॉर्म करोगे। तो बात यह आ जाती है कि जितना आप इनर से सेटिस्फाई होगे, जितने आपके इंटरनल फैक्टर्स जो हैं वो मोटिवेट होंगे, उतना ही आप अच्छी तरह जो है वो आ, काम करोगे। बाकी दूसरी बात ये कि जितना आप नेगेटिव या एक्सटर्नल फैक्टर्स जितने भी हैं उनसे हार्मफुल मतलब इफ़ेक्ट हो रहे होगे, तो क्या होगा कि आप जो अपना काम सही तरह नहीं कर सकोगे। दूसरी बात ये कि इसमें यह भी कहा गया है कि जो जितने भी लोग होते हैं वो अपने ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल रखते हैं, ठीक है। तो इसमें ये बात आ जाएगी कि आपने किस चीज़ को किस तरह से लेना है, परसीव करना है। सेल्फ डिटर्मिनेशन थ्योरी में ये था। अब इसमें एक और अप्रोच ये यूज़ कर रहे हैं जिसको हम कहते हैं कॉग्निटिव इवैल्यूएशन थ्योरी। अब इसका मतलब ये है कि कि जब आप एक्सटेंसिव रिवॉर्ड्स की वजह से या उसके थ्रू किसी से कोई काम कराओगे ना, तो उनका इनर इंटरेस्ट जो है वो कम हो जाएगा। जस्ट लाइक इन्होंने लिखा है, when people are paid for work it feels less like something they want to do and more like something they have to do. बात पता क्या होती है कि जब आपने काम करना है ना, तो क्या होगा कि जब आपको कोई काम इम्पोज़ करेगा और उसके बदले में आपको रिवॉर्ड देगा, तो फिर आप वो काम जो है वो अपनी खुशी से नहीं करोगे, आप बस वो काम क्योंकि आपके ऊपर कह लो कि एम्फसाइज़ कर दिया गया है तो आप करोगे, इम्प्लीमेंट कर दिया गया है तो आप करोगे। दूसरी बात यह आ जाती है इसमें कि ये जो बात की है कि कुछ लोग जो हैं अपनी इनर सेटिस्फेक्शन के लिए काम करते हैं, लेकिन कुछ लोग जब रिवॉर्ड से मुतासर हो जाते हैं ना तो वो सिर्फ काम जो है उन उन रिवॉर्ड्स की वजह से कर रहे होते हैं, इनर सेटिस्फेक्शन के जो मोटिवेटर्स हैं वो कम हो जाते हैं। तो ये कॉग्निटिव इवैल्यूएशन थ्योरी इस चीज़ की तरफ जो है कह रही होती है कि सेल्फ डिटर्मिनेशन थ्योरी में एक पार्ट जैसे जैसे लाइक पहले तो एक सेल्फ डिटर्मिनेशन है ना, इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं इसमें। यहाँ पे ये इसी का एक पार्ट है कि ये फर्स्ट थ्योरी है, इसी तरह एक और सेकंड थ्योरी है। तो ये इसके मेन पॉइंट्स ये थे, मैंने बता दिए हैं। यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है, आप लोग रीड करना। सेकंड वन थ्योरी जो सेल्फ डिटर्मिनेशन की है वो है सेल्फ कॉनकॉर्डेंस थ्योरी। ये क्या कहती है कि यहाँ पे बात ना बिल्कुल ऊपर वाली थ्योरी से ऑपोजिट की हुई है। यहाँ पे इंटरनली जो बंदा जितने ज़्यादा सेटिस्फाई होगा या जितना ज़्यादा बंदा जो कह लो मोटिवेटेड होगा, वो उतने ज़्यादा अपने गोल्स और एम्बिशंस को अचीव करना चाहेगा। अब फर्स्ट वाले में तो आप एक्सटर्नल फैक्टर्स के थ्रू क्या कर रहे हो कि आप एक्सटर्नल फैक्टर्स के थ्रू उससे काम करवा रहे हो ना, तो उसका काम करना मजबूरी है। जस्ट लाइक किसी को पैसों की नीड है तो वो काम में ये नहीं देखेगा कि मुझे काम करके खुशी मिल रही है कि मुझे कोई अचीवमेंट मिल रही है, बल्कि वो ये देखेगा कि मुझे पैसे मिल रहे हैं। जबकि सेकंड वाली जो सेल्फ कॉन्कॉर्डेंस है, इसमें ये बात की हुई है कि एक बंदा जितना स्ट्रांगली अपने कोई ना कोई गोल अचीव करना चाह रहा होगा, उसके इंटरेस्टिंग वैल्यूज़ जो हैं या रीज़न जो है वो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई होंगे as compare to this. As compare to ना भी करो, लेकिन बात ये आ जाती है ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ट्रेरी है। इसमें ये कहा हुआ है एक्सटर्नल रिवॉर्ड्स की वजह से काम कर रहा है, इसमें ये कहा हुआ है कि अपने इंटरनल मोटिवेटर्स की वजह से वो जॉब कर रहा है और काम करके खुशी महसूस कर रहा है, क्योंकि वो चाहता है कि अपनी परफॉर्मेंस को बेटर से बेटर करता जाए। इसी तरह से अब यहाँ पे नेक्स्ट थ्योरी है वो है गोल सेटिंग थ्योरी, जो कि ये कहती है कि a theory that says that specific and difficult goals with feedback lead to higher performance. बात यहाँ पे ये कर रहे हैं कि जो गोल सेटिंग थ्योरी है वो ये इस चीज़ पे एम्फेसाइज़ कर रही है कि एक पर्सन अगर है ना, तो अगर उसने जितने ज़्यादा अपने हाई गोल्स रखे हुए होंगे या स्पेसिफिक गोल्स रखे हुए होंगे तो उसका परफॉर्मेंस लेवल उतना ही हाई होगा। इसको अगर मैं आप लोगों को ईजी वर्डिंग्स में समझाऊँ ना कि जितना आप फोकस रह के अपने गोल सेट कर लेते हो ना कि जस्ट लाइक आपने मैट्रिक के बाद इंटर में जब एडमिशन लेना है तो आपने जो सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं वो आप पहले से ही सोच लो। जस्ट लाइक ये ना हो कि आप पूरा साल जो है मेडिकल के स्टूडेंट्स जैसे हैं वो मेडिकल में जब उनका एडमिशन नहीं हो पाता तो उनके लिए परफॉर्मेंस परफॉर्म करना फ़र्स्ट ईयर में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि उनका एक माइंड सेट क्या होता है या उनका गोल सेटिंग क्या होती है कि उन्होंने।
डॉक्टर बनना होता है। तो जब आप अपने आप को एक एक चीज़ के साथ स्पेसिफिक कर लोगे ना तो होगा ये कि आपको जब पता होगा आपका डिफाइंड गोल्स ये हैं तो आप उसके लिए परफॉर्म भी उसी आ, कह लो कि उसी लेवल का करोगे कि जितना आपको वो अचीव करने के लिए लगता है। पहली बात ये होगी। दूसरी बात ये कि ये जो थ्योरी है बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी करती है क्योंकि एविडेंस से यही मिला है कि जब जितने स्पेसिफिक गोल्स होते हैं उतनी हाई परफॉर्मेंस होती है। जितना आप डिटरमाइंड रहोगे, फोकस रहोगे कि आपने करना ही ये है फ्यूचर में, तो आपकी परफॉर्मेंस उसी हिसाब से जो है वो बढ़ती जाएगी या ज़्यादा होगी। फिर दूसरी बात कह रहे हैं कि डिफ़िकल्ट गोल्स होना, डिफ़िकल्ट गोल्स जो हैं वो भी आप फुलफ़िल कर सकते हो, लेकिन आपका स्पेसिफिक होना ज़रूरी है। दूसरी बात ये है कि जो फीडबैक आपको आपकी परफॉर्मेंस पे मिलता है ना, वो आपकी परफॉर्मेंस को और ज़्यादा हाई कर देता है। जस्ट लाइक मैंने आप लोगों को कहा कि अगर आप लोग अच्छा जितनी हाई परफॉर्मेंस रखोगे या जितने डिटरमाइंड गोल्स रखोगे ना, अगर आपसे कोई पूछता है कि आपने क्या बनना है तो आप कह दो अभी तो पता नहीं, तो ये आपकी डिटर्मिनेशन नहीं हुई, ठीक है। आप अभी तक स्पेसिफिक ही नहीं हो कि आपने करना क्या है। इस वजह से आपका जो फीडबैक है, यानी कि लोग जो आपको उसके बाद फीडबैक देते हैं आपकी परफॉर्मेंस को, आपके गोल्स को देखते हुए, वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। दूसरी बात ये कि जो इस तरह के गोल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा कांस्टेंट होते हैं। जितना ज़्यादा डिफ़िकल्ट गोल होगा उतनी ज़्यादा हायर ऑफ परफॉर्मेंस होगी। और कि ये कि फ़ीडबैक जो आपको मिलता जाता है तो आप ग्रो करते हो, ठीक है, आप अपने गोल्स की तरह और ज़्यादा जो है आइडेंटिफाइड होते हो। यहाँ पे तीन पर्सनल फैक्टर्स हैं जो कि गोल परफॉर्मेंस रिलेशनशिप पे क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं, असरअंदाज होते हैं। जैसे गोल कमिटेड, गोल कमिटमेंट का मतलब ये है कि आप कितना ज़्यादा कमिटेड हो किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि अगर थोड़ी सी परेशानी आएगी आप उस चीज़ को छोड़ दोगे। जितने ज़्यादा आप कमिटेड होगे उतनी ज़्यादा आप मेहनत करोगे और उतनी ज़्यादा ही हाई परफॉर्मेंस रखोगे। ये जो पॉइंट्स है ये आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। सेकंड वन है टास्क करेक्टरिस्टिक्स के आप जितने आपके जो टास्क है, जैसे आपने कोई फील्ड सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, उसमें जो टास्क आएंगे वो आपकी परफॉर्मेंस पे बहुत ज़्यादा असरअंदाज कर रहे होंगे। जस्ट लाइक अगर आप किसी चीज़ में बेहतर हो या किसी चीज़ में, किसी टास्क में आपका इंटरेस्ट है तो आप उसको बहुत आसानी से कह लो कर लोगे या बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ करोगे और उसमें आपकी परफॉर्मेंस जो है वो हाई होगी। यानी कि जैसे जिस सब्जेक्ट की तैयारी अच्छी होती है या जिस सब्जेक्ट जो सब्जेक्ट पे आपकी ग्रिप होती है तो उसकी वो आपकी परफॉर्मेंस पे इन्फ्लुएंस करती है, ठीक है। थर्ड है नेशनल कल्चर, यानी कि ये कि जो सेटिंग आप बना रहे हो अपने गोल्स के लिए या डिफरेंट जो गोल्स आप सेलेक्ट कर रहे हो तो आपका कल्चर, कल्चरल नॉर्म्स या नेशनली जो आप जहाँ रह रहे हो वो वाली चीज़ें जो फैक्टर्स हैं वो भी आपके ऊपर बहुत ज़्यादा असरअंदाज हो रही होती हैं। जैसे लाइक आप ये कह लो कि अगर आपने पढ़ना है पेपर्स में और आपके कोई घर की सिचुएशन जो है वो ठीक नहीं है तो वो आपके ऊपर इफ़ेक्ट करेंगी। इसी तरह से यहाँ पे भी कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो आपकी परफॉर्मेंस पे इफ़ेक्ट कर रही होंगी। इसी थ्योरी में इन्होंने दो ना कह लो फोकसेस बताए हुए हैं। एक है प्रमोशन फोकस, इसमें ये होगा कि आप जो हो अपने गोल्स को अचीव करने के लिए और उन्हें अकम्प्लिश करने के लिए जो है वो सारी स्ट्रेटजी जो है या कह लो सेल्फ रेगुलेट करोगे ख़ुद को कि हमने इस इस तरह से काम करना है। जबकि दूसरी जो है कि आप अपनी लाइबिलिटीज़ और अपनी ड्यूटीज़ को ही सिर्फ निभाते रहोगे ताकि आपके गोल्स जो हैं वो साथ साथ अचीव हों। यहाँ पे आप प्रमोशन आगे बढ़ने की उसमें हो, यहाँ पे आप जो आपके पास है आप सिर्फ उसको कंप्लीट करने की कोशिश में हो। अब आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने सिर्फ ये और ये पैराग्राफ ये रीड कर लेने हैं और अगर कुछ समझना है तो पूछ लेना है।